चिला अधिकारी के आदे सभी निमाने को रोकने के लिए शनिवार रविवार को पुरा जिला बंद रखा गया पेट्रोल पंप, मेडिकल वजिरनावश्यक वस्तों की दुकानों के अलावा सभी 100% बंद रहा दो दिन में करोडों का नुकसान भी हुआ लेकिन दो दिन बंद रखने से आर्थिक नुकसान तो हुआ लेकिन कोरोना की संख्या में कमी नहीं आई बंद रखने से क्या कोरोना थम गया यह सवाल वारी के जनता नहीं उपस्तित क्या बताया जारा है कि अमरावती में भारे मातरा पर कोरोना की लहर चल रही है फिर भी अमरावती से नाकपुर, नाकपुर से अमरावती की और प्रवासी बसे वो वहनों का आवागमन चल रहा है क्या बसों की प्रवासियों के माध्यम से अमरावती से नाखपुर कोरोना का फैलाव नहीं हो रहा इसकी जांज के लिए कोई सुविधा भी नहीं है कोर्णा के नाम पर व्यवसाई ठप हो रहा है पहली बार कोर्णा की मार जेली है अब नहीं जेल सकते कोर्णा के नाम पर व्यवसाई ठप हो रहा है करसले कर व्यवसाई खड़ा क्या दो दिन बंद रखने से क्या कोर्णा कम होगा सरकार बंद रखकर आर्तिक नुकसान क्यों शिल रही है ऐसा सवाल वाड़ी के एक व्यवसाई गनेश नीत नवरे ने प्रस्तूत किया शनिवार को चाय बंद लेकिन शराब शुरू थी दो दिन में करीब तीन से चार हजार का नुकसान हुआ बंद करने से कोरोना नहीं थमेगा दुकाने बंद न करे आर्थिक नुकसा टूट सकती है ऐसा वाड़ी के एक शिक्षक अनिल्ठाकरी नहीं कहा बंद न रखे नियमों को सक करे लॉकडाउन करके शेयर को आर्थिक नुकसान हो रहा है दो दिन बंद के बाद तीसरे दिन मार्केट में भीर दिखाए दी क्या तीसरे दिन कोरोना फैनले का डर नहीं चिले को बंद रखना उपाए नहीं है ऐसा वाड़ी के पत्रकार सौरप पाटिल का कहना था पहले सरकार ने पेट्रोल में सौर रुपए की बड़ोत रिकी लेकिन दो दिन के लॉकडाउन ने हमारी कमर तोड़ दी है मरे की जीए कुछ समझ नहीं आ रहा है ऐसा एक आटो चालक गजानन खेड कर का खेना है बीसीन नियूस के लिए वाड़ी से सौरप पाटिल की रिपोर्ट